आज मैं आपके सामने आटम वाइल सेक्टर से जुड़ी हुए एक स्मॉल काइप कमपनी के बारे में बात करूँगा जिसका नाम है राने ब्रेक लाइनिंग्स ये एक साउच इंडिया की one of the most famous group से कमपनी आई है और कमपनी के quarter three के result से मैं काफी satisfied हूँ क्यूँ क्यूँकि कमपनी की revenue growth के अंदर जो 7% का increase आया है उसका आप हिसाब net profit में अगर देखेंगे तो वहाँ पे कमपनी ने around 16% का improvement दिखाया है net profit के अंदर ये चीजे प्लस company के विड़ा margin के अंदर भी improvement है 10% का और company का जो इस टाइम margin है 10% की range पे जो company काम कर रही है automobile sector पे वहाँ पे improvement की गुझायश बहुत जादा दिखाई देती है मेरे को future के अंदर ऐसी चीजों पे आपको पकड़ बना के रखनी चाहिए और ऐसा sector पकड़ना चाहिए जिसकी growth इंडिया के इलावा export market के अंदर भी हो ऐसी companies को identify करना शुरू हो जाईए ये इंडिया के manufacturing theme के अंदर एक hot topic बनने वाला है अगले 10 साल के time frame में क्योंकि मुझे ये लगता है कि इंडिया के अंदर manufacturing theme के अंदर आपको ऐसी दिगज companies future में दिखाई देने वाली हैं जिनका हिसाब किताब भी आप नहीं लगा सकते क्योंकि आप छोटा से एक theme पकड़े automobile sector यहां पे इंडिया में दमा धर कंपनियों की गाड़ियां आ रही है कंपनियों की sale बढ़ रही है और यह एक ऐसा सेक्टर है automobile parts का जहां पे आपका इंडिया की domestic market के अंदर तो brand presence ही प्लस इसका एक significant portion आपका export market के अंदर भी बन है यह ऐसा काम है contract का जहां पे एक original equipment manufacturer जैसे की आपकी बड़ी-बड़ी companies होगी मारूती हो गया आपका कियास, हिंडाई वगएरा जैसी जितनी भी companies हैं यह अपने contract अगर इन छोटे level की companies को अगर देती हैं जो की एक particular set of product बनाते हैं इस case में राने ब्रेक लाइनिंग सिरफ दो से चार चीजे बनाते हैं और उन पे उन्होंने ऐसी पकड़ बनाके रखी हुई है कि उनकी इन product को लेके goodwill है market के अंदर ऐसी चीजों पे आपको काम करना है और future आपको समझना है कि कित्रा बड़ा scale पे काम हो सकता है यहां अभी के company के जो EBITDA margin है अगर यहां से और improve हो तो क्या बड़िया scale पे company काम कर सकती है आप हिसाब किताब लगाना शुरू करते ही है थैंक यू